ब्राजील ने चीन को झटका देते हुए सिनोवैक कंपनी के coronavirus vaccine corona वैक के ट्रायल को सस्पेंड कर दिया है। ब्राजील के स्वास्थ्य नियामक ने कहा है कि यह कोरोना वैक्सीन लगाने के कारण हुआ एक प्रतिकूल घटना के बाद लगाई गई है। स्वास्थ्य विभाग ने कहा कि यह घटना उनतीस अक्टूबर को हुई थी, लेकिन अभी तक यह स्पष्ट नहीं हो सका है कि यह घटना ब्राजील में हुई है या किसी दूसरे देश में। मौत का हवाला देकर चीनी वैक्सीन का ट्रायल रोका। साओ पाउलो के चिकित्सक अनुसंधान संस्थान बुटाननन के प्रमुख डिमास कोवास ने कहा कि वैक्सीन के कारण हुई एक मौत के बाद चीनी वैक्सीन के ट्रायल को रोकने का फैसला लिया गया है। उन्होंने आशंका जताई कि जो मौत हुई है वह वैक्सीनेशन से संबंधित नहीं है। उन्होंने कहा कि इस समय दस हजार से अधिक लोगों पर इस वैक्सीन का ट्रायल चल रहा है, ऐसे में किसी एक व्यक्ति की मौत हो सकती है। ब्राजीली राष्ट्रपति है चीनी वैक्सीन के खिलाफ। ब्राजील के राष्ट्रपति जैर बोल्सोनारो ने चीन के कोविड नाइनटीन टीके का मजाक उड़ाते हुए कहा था कि ब्राजील के लोग किसी के लिए ये गिनी पिग नहीं बन सकते। उन्होंने कई दिनों पहले ही ऐलान किया था कि उनका देश चीन से कोरोना वायरस की वैक्सीन नहीं खरीदेगा। राष्ट्रपति बोल्सोनारो ने सोशल मीडिया पर अपने एक समर्थक को जवाब देते हुए लिखा था कि निश्चित रूप से हम चीनी वैक्सीन नहीं खरीदेंगे। इस खबर के बारे में अपने विचार नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं। वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही कोरोना वैक्सीन से जुड़ी हर खबर सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले।